आखेर इतने कर्ज में कैसे डूब गए भारतिये स्टेट बहरत का कौन सा ऐसा राज्य है जो पाकिस्तान के GDB से ज्यादा कर्ज में डूबा हुआ है और किया आपको पता है महराश्ट में मुंबई जैसे शहर होने के बावजूद इस से डूबे हुए है और कैसे भारत का एक राज्य देश के एकॉनमी में सही हो कर रहा है वहीं दूसरी और देश के कई राज्य ऐसे भी हैं जो भारी कर्ज में ढूबे हुए हैं ये कर्ज इतना ज्यादा है कि इसका अंदासा भी नहीं लगाया जा सकता है शायद आप सोच रहे होंगे कि नॉर्थ इस्ट के राज्य या फिर छोटे मोटे प्रदेश इस लिस्ट में शामिल होंगे लेकिन आपको बता दे कि इस सूची में भारत के समर्द राज्यों के नाम भी शामिल है आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही दस राज्यों के बारे में बताएंगे जो सबसे ज्यादा कर्ज में डूबे हुए हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को नमबर दस तेलंगाना तेलंगाना भारत में ग्यारवा सबसे बड़ा राज्य और बारवा सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है जो की भारत के दक्षिर में मौजूद है यहां मुक्य रूप से सिचाई के लिए वर्शा जल स्रोतों पर निर्बर हैं तेलंगाना के प्रमुख पैदावार चावल है इसके अलावा गन्ना कबास और तंबाकु यहां काफी मात्रा में पैदावार होते हैं साथ ही आटो मुबाइल टेकस्टाइल और सौफ्टवेर इंडस्ट्री के उद्योग भी शामिल है दरसल तेलंगाना के साख शर्ता दरभातर दशमलव आठ प्रतिशत की है साथ ही नो दशमलव चैशू ने ट्रिवीलियर के जीडीपी के साथ ये अर्थ व्यवस्था के रूप में आटवा सबसे बड़ा राज्य है जहां की पर कैटा जीडीपी दो लाक टाइस हजार रुपए है हाला की पिछले वर्ष का कर्ज तेलंगाना के उपर दो लाक उननीस हजार तीन सो चैलिस करोड का था पर इस साल वो बढ़कर दो दशमलव दोनो लाक करोड हो गया है इसी कारण दस सबसे ज्यादा डूबे कर्ज में शामिल है पंजाब उत्तर भारत का एक राज्य है जो की एरिया के हिसाब से 19 वा और आबादी के हिसाब से 16 वा सबसे बड़ा राज्य है हाला कि पंजाब की जीडीपी 5.75 प्रिलियन रुपाए की है जो की भारत का सबसे उपजाओ छेतर माना जाता है क्योंकि पंजाब को अन्य भंडार और भारत की रोटी की टोकरी भी कहा जाता है इसका सबसे बड़ा कारण पंजाब अकेला भारत का 19.5 प्रतिशत गेहूं और 11.4 का उत्पादन करता और साथी पंजाब राज्य में वस्तर उद्योक का बड़ा रोजगार है और साथी यहाँ पर कैप्टा जीडीपी 1,66,830 रुपए की है मद्येपृदेश UHMP भारत के मद्धि में बसा एक राज्य है मद्येपृदेश निवासियों के हिसाब से दूसरा और 75 मिलियन निवासियों के साथ जन संख्य का पांचवा सबसे बड़ा राज्य है हालाकि MP हीरा खदानों का एक मातर भारतिय राज्य है हाँ हीरों को काटना पॉलिश करना अभूशन निर्मार जैसे उद्धियों के लिए एक प्रमुक उद्धियों की राज्य है जो छे लाग चार हजार शुद्ध हीरों के भंडार के साथ ये भारत के कुल भंडार का 99 प्रतीशत है इसके अलावा MP का जिला मुरेना शहद दशमलव 6 प्रतीशत है साथ ये राज्य दो लाख 78,601 करोड रुपए के कर्ज में डूबा हुआ है नमबर साथ कैरला कैरला भारत के दक्षिन पश्चिम मालवा तड़ पर इस्थित एक राज्य है जो की एरिया के हिसाब से 21 और 3.4 करोड की आबाधी के साथ 13 वा सबसे रुपए के साथ नवी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्था वाला राज्य है साथ ही 96.2 प्रतीशत सबसे स्यादा साक्षर्टा वाला राज्य है इसके अलावा सबसे कम जन संक्या व्रिदी दर और 1000 पूर्शों पर 1084 महिलाएं का लिंगन उपाथ है साथ ही कैरल का समूंदर 575 किलो मीटर तक फैला हुआ है और यहां के लगभग 1.1 मिलियन लोग मतद से उद्योग पर निर्बर हैं जो राज्य की आयमें 3 प्रतिशत तक का योगदान देता है गुजरात भारत के पश्यमी तट पर बसा एक राज्य है जो की एरिया के हिसाब से पाँचवा और 71.5 मिलियन जन संक्या वाला नवा सबसे बड़ा राज्य है 15.5 लाग की जीडीपी के साथ पाँचवी सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता वाला राज्य है जहां पर 2020 तक पर कैप्टा एक लग 57,437 रुपई की थी गुजरात 19 प्रतीशत अर्थ व्यवस्ता क्रिशी और 45 प्रतीशत अर्थ व्यवस्ता इंडस्ट्रीज से चलाती है साथ ही रतन आभूशन व्यवस्ता है अनोके हाथों से बने चांदी के गहने का उतपादन के लिए गुजरात अंदराश्ट्री इस तर पर प्रसिद्ध ह हाला कि गुजरात की साख शर्ता दर 78.3 प्रतीशत है इसके बाफ़जूद गुजरात राज्य के पास 3,34,990 रुपए करोड का कर्ज है नमबर पाच आंदर प्रतेश ये भारत के दक्षणी पूर्फ तट पर बसा एक राज्य है जो की एरिया के हिसाब से साथवा और 92.5 मिलियन की आबादी के हिसाब से दसवा सबसे बड़ा राज्य है जो की 9.7 लाख करोड के जीडिप के साथ आठवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्तावाल राज्य है जहाँ पर कैप्टर जीडिपी एक लाख 79,519 रुपए हैं 2020 के लुसार हाला की ये राज्य 34 प्रतिशत करशी और 43 प्रतिशत सर्विस छेतरों द्वारा आएका स्रोत बनाता है दरसल आंदर राज्य की 60 प्रतिशत आबादी करशी संबंधित चले स्तर पर है जो की 357,449 करोड कर्ज में डूबा पाच्वा राज्य है नमबर चार करनाट का ये भारत के दक्षिर पश्चिन छेतर का एक राज्य है इसकी एरिया के हिसाब से दक्षिर भारत का सबसे बड़ा और भारत का चटा सबसे बड़ा राज्य है साथी 70 मिलियन की आबादी के हिसाब से आठवा सबसे बड़ा राज्य है करनाटक का 16.9 रुपए की जीडीप के साथ भारत की चौती सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता वाला राज्य है हालाकि करनाटक की पर कैप्टा जीडीपी 2,31,296 रुपए है इसके बावजूद इस राज्य में 3, 3,70,000 करोड का कर्ज है दरसल यहां की साक्षर्ता दर 75.6 प्रतिशत की है और ये राज्य निवेश और निर्वात दोनों के मामले में भारत के प्रोद्योगे के चेतर में आगनी है ये राज्य एलेक्ट्रोनिक फूड प्रोसेसिंग भारी मशीन और कपड़ा उद्योग के साथ भारत का चौथा और एरिया के हिसाब से चौद्वा सबसे बड़ा राज्य है साथी बारा दशमलव पाच्छार लाख करोड की जीडीप के साथ भारत की चटी अर्थ विवस्था वाला राज्य है जहां की पर कैप्टर जीडीप एक लाख पंद्रह हजार साथ सो और 2020 के अनुसार हाला की यहां की साक्षर दर 76.26 प्रतिशत रही है लगभग लेकिन बंगाल को चावल और आलो का प्रमुक भंडार माना जाता है क्योंकि बंगाल भारत में चावल का सबसे बड़ा स्रोध राज्य है साथी बंगाल में मचली का दूसरा सबसे बड़ा उत्पा का राज्य है जो की एरिया 126.2 मिलियन की आबादी के हिसाब से तीसरा सबसे बड़ा राज्य है जो की 28.24 लाख करोड की जीडीपी के साथ भारत की सबसे बड़ी अर्थ व्यवस्ता है जिसे एकॉनमी कैपिटल आफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है पर दो लाख 7,7 277 रुपाई के साथ पर कैपिटल जीडीपी में ये बारवे स्थान पर है दरसल मुंबई भारत का सबसे बड़ा इंडस्ट्रीज वाला शहर है जो की भारती अर्थ व्यवस्ता में प्रमुख योगदान देरा है साथी अंतराष्ट्रिय व्यापार परियाटन आदी महारा यूपी उत्तर भारत का एक राज्य है जो की एरिया के हिसाब से चौथा और 235 मिलियन से ज्यादा आबादी वाला भारत का सबसे बड़ा राज्य है हाला कि यूपी की जीडीपी 17.94 लाग की है जो की भारत की तीसरी सबसे बड़ी जीडीपी वाला राज्य है भारत जीड प्रतिशत की हिस्सेदारी समालता है एक रिपोर्ट के मताबिक पिछले कुछ वर्षों में यूपी राज्जे ने आर्थिक विकास का उच्छ दर्का अनुभव किया है एन एस डीपी के अनुसार उत्तर पुर्देश महराश्चे के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा अर ने वाद